हमारी ये पेडागोजी की क्लासेस चल रही हैं, इसके अंदर हमारे इंस्ट्रक्शन मटेरियल्स चल रहे हैं जिसमें आप प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हैं। मैंने तीन जो सब पॉइंट्स हैं इसके, टेक्स्ट बुक, आपकी टीचर्स गाइड और आपकी वर्कबुक, उसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं कि उनकी करेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं, यूजेस क्या क्या है, इवैल्यूएशन किन पॉइंट्स को देखकर किया जाता है, मेरिट डीमेरिट्स क्या क्या हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो भी इंस्ट्रक्शन मटेरियल पर ही है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है और थोड़े से और रहते हैं इंस्ट्रक्शन मटेरियल्स के, तो वो जल्दी से जल्दी ट्राई करने के लिए कोशिश करूँगी। तो उसके बाद आज जो हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, हमारा सब टॉपिक है सप्लीमेंट्री बुक, यानी कि पूरक पुस्तिका, ठीक है। अब इसके बारे में हम पहले एक और चीज़ कि वर्कबुक, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ जिन्होंने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी हो कि वर्कबुक कौन से लेवल वाले बच्चों के लिए यूज़ की जाती है, कौन सी क्लासेस के लिए, मतलब किस लेवल तक आप वर्कबुक का यूज़ करते हैं। और सेकंड चीज़ ये कि वर्कबुक के अंदर किस चीज़ को ध्यान में रख के वर्कबुक बनाई जाती है, ठीक है, किस चीज़ को बेसिकली ध्यान में रखा जाता है कि वर्कबुक का निर्माण किया जाता है। ओके, ये दो पॉइंट मैंने आपसे क्वेश्चन किए हैं वर्कबुक के बारे में, तो आप लोगों को पता है जिन्होंने मेरी वीडियोस देखी हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए कमेंट करके, तो इसके बारे में आप मेरे को वहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। आज हम जो अपना सब टॉपिक पढ़ने वाले हैं सप्लीमेंट्री बुक्स, यानी कि पूरक पुस्तिका। तो सबसे पहली बात यही बात करते हैं कि सप्लीमेंट्री बुक्स होता क्या है, पूरक पुस्तिका क्या होती है, क्यों हमारे लिए ज़रूरी है या हमारे एजुकेशन में क्यों रखी गई है, ठीक है। देखिए, पूरक पुस्तिका आपकी वो होती है सप्लीमेंट्री बुक कि जब एजुकेशन डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग एकदम से किसी चीज़ में चेंज किया जाता है तो उस टाइम पे आपकी पूरक बुक इस्तेमाल की जाती है पढ़ाने के लिए। मतलब अगर मान लीजिए आप अभी मैथ्स की एक बुक पढ़ा रहे हो बच्चों को, ठीक है, उसके अंदर फिफ्टीन चैप्टर्स हैं और आपके वो चैप्टर्स क्या क्या हैं, लाइक आपके मल्टीप्लिकेशन हो गए, सब्सट्रैक्शन हो गए, बोर्ड मास हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, ऐसे जितने भी हैं मैथ्स के ये सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है। और आपको एक एजुकेशन डिपार्टमेंट ने एक मीटिंग करी, उस मीटिंग में क्या हुआ, ये डिसाइड हुआ कि इस लेवल के अकॉर्डिंग हमें सिंप्लीफिकेशन नहीं रखना है, ये हटा देना है, इस में सिंप्लीफिकेशन ठीक नहीं है, या जो भी थोड़ा टफ कॉन्सेप्ट है, लाइक मान लीजिए परसेंटेज, कि परसेंटेज हमें नहीं रखना है, हम परसेंटेज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो सेवन्थ क्लास में पढ़ाएंगे, सेवन्थ क्लास में रखेंगे परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ये सब, ठीक है। तो वहाँ अगर बुक में से वो कॉन्सेप्ट हटाना है तो क्या किया जाए, अब आपके पास एक बुक अवेलेबल है, अब इसमें से तो आप नहीं हटा सकते, आपको तो ये बुक मिल गई है पढ़ने के लिए, बच्चों को भी डिस्ट्रीब्यूट हो गई है, तो आप क्या करेंगे उसको, उस कंडीशन में आप बच्चों के लिए एक सप्लीमेंट्री बुक बनाएंगे जिसके अंदर ये फिफ्टीन चैप्टर से इसमें फोर्टीन हो जाएंगे, मतलब एक चैप्टर हटा दिया जाएगा। ये होती है पूरक पुस्तिका जिसके अंदर आप एक चैप्टर हटा दोगे और इस बुक के साथ साथ इसे यूज़ करोगे। पूरक पुस्तिका यानी कि सप्लीमेंट्री बुक का सप्लीमेंट्री बुक का तब यूज़ किया जाता है कि जब एजुकेशन डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग एकदम से अचानक से बिना बताए कंटेंट में, पाठ्य वस्तु में, सिलेबस में कोई चेंज कर दिया जाता है। इसीलिए उसके साथ साथ कुछ एक्सपर्ट्स की हेल्प लेकर पूरक पुस्तिका यानी कि सप्लीमेंट्री बुक को मेंटेन किया जाता है, क्योंकि इतने सारे बच्चों के लिए एक अच्छी क्वालिटी में टेक्स्ट बुक प्रिपेयर करना इतना जल्दी और इजी कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप बहुत जल्दी क्या है कम समय में बच्चों को, अगर आपने आज चेंजेस किए तो आप एक हफ्ते के अंदर कि जिससे बच्चों की टीचिंग भी इफ़ेक्ट ना हो, तो आप एक हफ्ते के अंदर नई बुक बना के बच्चों को अवेलेबल करा दो, तो वो तो पॉसिबिलिटीज़ नहीं है। तो इसीलिए जब समय कम होता है या हमारे पास ऐसी ऑप्शंस नहीं होते कि हम उस पाठ्य पुस्तक में भी चेंज करके पढ़ाएं, लेकिन बच्चों की टीचिंग भी इफ़ेक्टिव ना हो और समय भी कम लगे, तो कैसे किया जाए? तो हम क्या करते हैं उस कंडीशन में सप्लीमेंट्री बुक्स का यूज़ करते हैं। उसमें क्या होगा, वो कंटेंट जैसे न्यू मेंटेन किया गया, नया सिलेबस आया है, वैसे उसी के थ्रू आपकी वो पुस्तक मेंटेन करके आपको मिल जाएगी। आप उसके थ्रू अपनी टीचिंग बना सकते हो, जिसके साथ साथ जब आपकी टेक्स्ट बुक रेडी हो जाएंगी दो महीने में, तीन महीने में, तब वो आपको न्यू बुक्स आपकी मिल जाएंगी। ठीक है, तो ये होती है आपकी सप्लीमेंट्री बुक्स यानी कि पूरक पुस्तिका। अब बात करते हैं कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, characteristic for a supplementary books. पहली कि पूरक पुस्तिका का निर्माण विद्वानों लेखकों द्वारा पाठ्यक्रम में परिवर्तन होने के साथ साथ किया जाना चाहिए। मतलब सप्लीमेंट्री बुक का यूज़ इसीलिए किया जाता है या सप्लीमेंट्री बुक इसलिए बनाई जाती है कि जब हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट में सिलेबस में, पाठ्यक्रम में जो जो चेंजेस हो रहे हैं वो वो सारे चेंजेस क्या है time to time supplementary book के अंदर होने चाहिए। ठीक है, और वो कौन मेंटेन करेगा? आपके जो एक्सपर्ट्स हैं, जो विद्वान हैं, जो मास्टर्स हैं, जिनसे आप अपनी सप्लीमेंट्री बुक मेंटेन करवा रहे हो। ठीक है, उसके बाद आता है पूरक पुस्तिका का निर्माण यदि संभव हो तो पाठ्य पुस्तक के लेखक या लेखकों के एक समूह के द्वारा बनवाया जाए। मतलब सप्लीमेंट्री बुक को उन लेखकों के माध्यमों से बनवाया जाए जो उस, उस सब्जेक्ट के मास्टर्स हैं। अगर आपकी टेक्स्ट बुक भी मान लीजिए किसी एक राइटर की है, ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको जो अपनी सप्लीमेंट्री बुक भी मेंटेन करनी है तो वो भी एक्सपर्ट्स और राइटर के थ्रू ही बनवानी जानी चाहिए ताकि उसकी क्वालिटी में कोई फ़र्क ना आए। लेकिन ऐसा ना हो कि आपने सप्लीमेंट्री बुक तो दे दी कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है और जो चेंजेस आए हैं वो बच्चों को सिखाने हैं, लेकिन अगर उसमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं होगी, क्वालिटी नहीं होगी पढ़ाई की, तो कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि फिर वही बात है, पढ़ना ना पढ़ना एक बराबर ही है ना, जब तक बच्चों को उसकी नॉलेज नहीं होगी। तो इसीलिए नॉलेज भी हो लेकिन एक क्वालिटी में हो और कम समय में हो, तो इसीलिए आपको उन लेखकों के द्वारा ही सप्लीमेंट्री बुक अपनी रेडी करवानी चाहिए जो उसके एक्सपर्ट्स हो। उसके बाद सप्लीमेंट्री बुक काफ़ी सरल, स्पष्ट और रोचक ढंग से की जानी चाहिए, बनाई जानी चाहिए, जिससे कि छात्र अध्यापक उसे भली भांति समझ सके। मतलब कि सप्लीमेंट्री बुक इतनी इंटरेस्टिंग होनी चाहिए, लैंग्वेज इतनी सिंपल होनी चाहिए, इतनी इफ़ेक्टिव होनी चाहिए कि स्टूडेंट और टीचर जो है दोनों उसको आराम से समझ सके, उसमें कोई किसी तरह की प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। और सप्लीमेंट्री बुक की जो साज सजावट है, बनावट है, या फिर उसकी जिल्द है, मतलब उसकी बाइंडिंग है और आकर्षक लगने वाली चीज़ है कि अट्रैक्टिव होनी चाहिए, वो सारी क्वालिटीज़ भी सप्लीमेंट्री बुक के अंदर होनी चाहिए। अगर बोरियत होगी या बिल्कुल चिट्ठे छपे होंगे तो कोई भी उसको नहीं पढ़ेगा। फिर स्टूडेंट सोचेंगे एक टेक्स्ट बुक तो दी दी है सर पे, एक ये बुक और दे दी, इसको और पढ़ो और बोरिंग, ठीक है। लेकिन अगर आप इंटरेस्टिंग बना दोगे या इतने अच्छे तरीके से उसको इफेक्टिव कर दोगे तो बच्चे क्या है, दो क्या आप उसको तीन चीज़ें दे दो ऐसी, वो उसे भी पढ़ने में क्या है इंटरेस्ट लेगा। उसके वही पाठ्यपुस्तक के जो कागज़ है, जो पेपर्स है, वो अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए कि जल्दी कटे फटे ना। और सप्लीमेंट्री बुक बच्चों की लाइफ से रिलेट होना चाहिए, उसको पता होनी चाहिए कि आज मैं ये चीज़ें पढ़ रहा हूँ या इस अकॉर्डिंग पढ़ रहा हूँ, ये चीज़ें चेंज हुई हैं तो इसको मैं अपनी डेली लाइफ में कैसे यूज़ कर सकता हूँ, मेरी डेली लाइफ के लिए कैसे बेनिफिट है, कहाँ पे मेरे यूजेस हैं, कहाँ पे मेरे लॉसेज हैं, और डेली लाइफ की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकता हूँ। एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर भी उसको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं यूजेस फॉर सप्लीमेंट्री बुक, मतलब अब उसके उपयोग क्या है। अभी हमने करेक्टरिस्टिक्स पढ़ ली कि क्या क्या विशेषता है आपकी सप्लीमेंट्री बुक के अंदर होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें पढ़ ली कि टाइम कंज्यूमिंग नहीं होनी चाहिए, इफ़ेक्टिव होनी चाहिए और लैंग्वेज सिंपल होनी चाहिए, बच्चों को सारी इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बच्चों की जो नॉलेज है वो दी जानी चाहिए, सप्लीमेंट्री बुक लेखकों के जो एक्सपर्ट्स हैं उनके द्वारा बनाई जानी चाहिए। अब आते हैं यूजेस।
सबसे पहला यूज़ यही आता है कि आ, किसी भी चीज़ का यूज़ पहला यही होता है कि जो भी जिस माध्यम को, जिस पॉइंट्स को ध्यान में रखकर वो चीज़ बनाई जा रही है उसके लिए वो यूज़फुल हो। अगर मैं यहाँ पे खड़ी होकर आपके लिए टीचिंग करवा रही हूँ, पेडागोजी पढ़ा रही हूँ, तो मेरा क्या मोटिव है, मेरा क्या ऑब्जेक्टिव है कि आप के वी एस को क्रैक कर सके, पेडागोजी में अच्छे नंबर अचीव कर सके, ठीक है। तो ऐसी सप्लीमेंट्री बुक क्यों बनाई जा रही है कि बच्चे उससे जो भी चेंजेस किए गए हैं टीचिंग में और जो उनके सिलेबस में, तो उनको अच्छे से सीख सके, ठीक है। तो जो प्री प्लान ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करने में सप्लीमेंट्री बुक हेल्प करे, इसीलिए हम सप्लीमेंट्री बुक का यूज़ करते हैं। और सप्लीमेंट्री बुक का यूज़ इसलिए भी करते हैं जो हमारी पाठ्य पुस्तक है, मतलब जो हमारी टेक्स्ट बुक है, उसके साथ साथ हमें सप्लीमेंट्री बुक का यूज़ करना आना चाहिए। ये नहीं कि आप पाठ्य पुस्तक को पीछे ही छोड़ दो कि अब तो हमें सप्लीमेंट्री बुक मिल गई है तो यही पढ़नी है, ये नहीं पढ़नी। पाठ्य पुस्तक यानी कि टेक्स्ट बुक के साथ साथ सप्लीमेंट्री एक पूरक है, उसका अपोजिट है, लेकिन दोनों को क्या है, साथ साथ पढ़ते हुए चलना है। सप्लीमेंट्री बुक के अंदर जो भी हमने चेंजेस किए हैं या जो भी चेंजेस के अकॉर्डिंग बच्चों को टीचिंग करवानी है, लर्निंग करवानी है, उसको इत, इस तरह से सीक्वेंस में रखें, इतनी अच्छी तरीके से उसकी एक्सप्लेनेशन होनी चाहिए, प्रस्तुतिकरण होना चाहिए कि वो टीचर को भी समझ में आए और बच्चों को भी। मान लीजिए आपने कोई नया चैप्टर ऐड किया है या कोई चैप्टर माइनस किया है उसमें से, तो जो नया चैप्टर ऐड किया है और आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर वो नहीं है और एकदम से आपको वो सप्लीमेंट्री बुक के अंदर नया चैप्टर मिलता है, तो आप सप्लीमेंट्री बुक के अंदर भी माना कि जल्दी जल्दी आपने मेंटेन किया है तो इतना इफ़ेक्टिव नहीं बना पाए होंगे, लेकिन इस सीक्वेंस में तो रख सकते हैं कि उसका पर्पस पता चल सके कि आप वो वाला चैप्टर क्यों पढ़ा रहे हैं और बच्चों को इसके अकॉर्डिंग क्या क्या लर्निंग करवानी है या क्या क्या ज्ञान उनको प्रदान करना है, ठीक है। तो वो पॉइंट होना चाहिए सप्लीमेंट्री बुक के अंदर कि बच्चों को ये चीज़ पता रहे कि उनके अकॉर्डिंग जो भी लर्निंग करवाई जा रही है, जो टीचिंग करवाई जा रही है, नया चैप्टर सिखाया जा रहा है, उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं जो बच्चों को अचीव करने हैं या उससे रिलेटेड कितना ज्ञान बच्चों को प्रदान करना है, ठीक है। ये आपका ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं था, सप्लीमेंट्री आपका छोटा सा ही टॉपिक है, सप्लीमेंट्री पढ़ लिया अब हमने। अब बात करते हैं आपका रेफरेंस बुक यानी कि संदर्भ पुस्तिका।
अब आता है हमारा रेफरेंस बुक यानी कि संदर्भ पुस्तिका। अब आप इससे क्या समझते हैं कि हमारी जो रेफरेंस बुक होती है यानी कि संदर्भ पुस्तिका होती है वो कौन सी होती है। देखिए इसके नाम से पता चल रहा है संदर्भ यानी कि रेफरेंस। आप अभी भी जब अभी के वी एस के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको क्या है, एक बुक के अंदर सारा कंटेंट नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगहों से अपना कंटेंट कलेक्ट कर रहे हैं। आप वीडियोस देख रहे हैं, पी डी एफ देख रहे हैं, अपनी प्रीवियस बुक बुक पढ़ रहे हो, डाइट की बुक पढ़ रहे हो, ओपन की बुक पढ़ रहे हो। क्या कर रहे हो कि जहाँ से आपको उस टॉपिक से रिलेटेड कंटेंट मिलता है आप सब इकट्ठा कर रहे हो। क्यों? क्योंकि उस टॉपिक पर आपकी एक्सप्लेनेशन अच्छी हो सके, उसके डीप पॉइंट्स आपको पता चल सके अच्छे से, उसके बारे में आपकी नॉलेज इंक्रीज हो सके, इसलिए तो पढ़ते हो। वरना आप एक बुक से पढ़ लो, बात ख़त्म हो जाएगी। एक बुक से पढ़ लोगे तो वीडियो देखने की क्या ज़रूरत है, बाकी बुक्स को रेफरेंस करने की क्या ज़रूरत है, बाकी किसी पुस्तक की तो ज़रूरत ही नहीं है। एक ही बुक में क्या है, छोटा कंटेंट मिले या ज़्यादा, एक से पढ़ लो इनफ है। मेन पॉइंट तो वो भी आपको बता देगा ना, लेकिन वो आपके लिए इनफ वहाँ पे नहीं है। क्यों? आप सोचते हो कि आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है तो आपको उसकी डीप नॉलेज होनी चाहिए। तो डीप नॉलेज कब होगी? जब आप अलग अलग बुक्स से क्या हो कंटेंट इकट्ठा करोगे। जैसे आप गूगल करते हो, लाइब्रेरीज जाते हो, फ्रेंड्स से पूछते हो, कोई गाइड खरीदते हो, तो ये सारी जो चीज़ें आप इकट्ठा करते हो वो क्या करते हो, आप अलग अलग टाइप से किसी कंटेंट के ऊपर एक डीप नॉलेज गेन करने के लिए करते हो, ठीक है। तो जो हमारी रेफरेंस बुक है यानी कि संदर्भ पुस्तिका है, वो भी उन विद्वानों और लेखकों द्वारा लिखी गई पुस्तक होती है जो विषय वस्तु का विस्तार पूर्वक अध्ययन करके बनाई जाती है। मतलब जिस टॉपिक पे आपको पढ़ाना है उस पर पूरी डीप नॉलेज इकट्ठी करके बनाई जाती है। हजार बुक से कंटेंट इकट्ठा करके एक जगह समेट के रखा जाता है कि आपको एक रेफरेंस बुक इनफ होगी उसके रिलेटेड पॉइंट में डीप नॉलेज गेन करने के लिए, ठीक है। उस पर विभिन्न शोध यानी कि एक्सपीरियंस, एक्सपेरिमेंट्स करके समावेश किया जाता है, जिसको विषय का विश्वकोश यानी कि वो साइक्लोपीडिया भी कहते हैं, ठीक है। अब किसी भी रेफरेंस बुक एक तरह की गाइड हो सकती है। जैसे बच्चे सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लासेस में क्या करते हैं, मैथ्स की गाइड लिया है, साइंस की गाइड लिया है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एक क्वेश्चन जो आपके एक्सरसाइज क्वेश्चन है, उन एक्सरसाइज क्वेश्चन को बुक के हिसाब से और एक्स्ट्रा नॉलेज डाल के, एग्जांपल्स देके उसको इतना अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया जाएगा कि आपको बहुत जल्दी आप उसको सीखोगे। तो रेफरेंस बुक होती है आपकी, वो एक तरह का साइक्लोपीडिया कि आप जहाँ पे विभिन्न विद्वानों के द्वारा विभिन्न पुस्तकों का यूज़ करके एक ऐसा कंटेंट इकट्ठा किया जाता है एक जगह पर कि आपको दस या हज़ार बुक ना छाटनी पड़े, वो चीज़ें सारी क्या आपको एक जगह पर मिल जाए कि आपको उससे रिलेटेड इतनी डीप नॉलेज हो जाए। ठीक है, वो होती है आपकी रेफरेंस बुक। अब बात करते हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेफरेंस बुक की विशेषताएं क्या है संदर्भ पुस्तिका की। संदर्भ पुस्तिका यानी कि जो आपकी रेफरेंस बुक बनाई जाती है वो किन किन पॉइंट को ध्यान में रख के बनाई जाती है या उसके अंदर क्या क्या विशेषताएं पाई जाती हैं या बनानी है आपको। ठीक है, पहली है पहली कैरेक्टरिस्टिक्स आती है कि जो भी कंटेंट बुक के अंदर रखा जाए वो इतना स्पष्ट हो, इस लेवल का हो, क्या है वो चित्र हो, मतलब डायग्राम हो, किसी टॉपिक पे नॉलेज हो या कुछ भी हो, वो इतना स्पष्ट हो, इतना क्लियर हो कि बच्चे जब उसको पढ़ें तो उसका सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल ट्रुथ के अकॉर्डिंग केवल एक ही सत्य निकले, यानी कि यूनिवर्सल ट्रुथ होना चाहिए सबके लिए। ये ना हो कि एक बच्चे के लिए तो कुछ और ज्ञान दे रहा है, दूसरे बच्चे के लिए कुछ और ज्ञान दे रहा है, तीसरे बच्चे के लिए कुछ और ज्ञान देना है। तो सप्लीमेंट्री बुक सॉरी आपकी रेफरेंस बुक जो है वो इस लेवल की बनाई जानी चाहिए कि वो एक यूनिवर्सल ट्रूथ पे डिपेंड हो, आपके लिए सच्चाई को सामने लेकर आए और किसी भी रूप में क्या है वो चित्र हो, अच्छे चित्रकार द्वारा बनाए गए हो, उसमें डायग्राम्स कि आपको इफ़ेक्टिव भी लगे और आपको उसका सार्वभौमिक रूप में एक अर्थ पता चले। ठीक है, उसके कागज़ अच्छे होने चाहिए जो मुड़े तुड़े ना, ख़राब ना हो, फेडेड ना हो, और उसकी जिल्द मजबूत होनी चाहिए जो उसमें भी ख़राब ना हो, फटे ना, बच्चे उसको इधर उधर करते हैं। और second point is very important इसके अंदर कि जो सप्लीमेंट्री बुक्स होती हैं आपकी, सॉरी रेफरेंस बुक होती हैं आपकी, उसके अंदर ये पॉइंट बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपकी अशुद्धियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, मतलब गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। अगर रेफरेंस बुक बच्चा क्यों यूज़ करता है, जो आपकी टेक्स्ट बुक दी हुई है उसको इजी बनाने के लिए वो रेफरेंस बुक का यूज़ कर रहा है, लेकिन अगर रेफरेंस बुक के अंदर भी आपको गलतियाँ मिल रही हैं, एरर्स मिल रहे हैं, कुछ गलत बात बोली जा रही है जो आपके आपको पता है कि ये चीज़ तो इसने गलत बताई है, ये चीज़ तो सत्य है ही नहीं, ऐसी चीज़ें हैं। तो बच्चे का रेफरेंस बुक के प्रति क्या है, जो एक भावना होती है कि ईमानदारी वाली भावना, तो उसका वहाँ से विश्वास हट जाएगा, क्योंकि उसने टेक्स्ट बुक को इजी करने के लिए दूसरी बुक रेफरेंस बुक की यूज़ किया है, लेकिन वहाँ पे भी गलतियाँ मिल रही हैं। तो अब वो बताओ थर्ड बुक का कौन सी का यूज़ करे जो उसको ईजी हो या वो अच्छे से पढ़ सके या समझ सके, राइट। तो इसीलिए ध्यान रहे, रेफरेंस बुक के अंदर किसी भी प्रकार की कोई अशुद्धि नहीं होनी चाहिए, कोई गलतियाँ, कोई एरर्स क्या है नहीं होनी चाहिए। रेफरेंस बुक की छपाई स्पष्ट होनी चाहिए, मतलब उसकी प्रिंटिंग बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, एक के ऊपर एक शब्द नहीं छपे होने चाहिए, डबल प्रिंटिंग नहीं होनी चाहिए, स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। और रेफरेंस बुक क्या है, इस पर डिपेंड हो कि नवीन शोधों, अध्ययनों और सर्वेक्षणों का समावेश हो। रेफरेंस बुक के अंदर न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट होने चाहिए, न्यू न्यू लर्निंग एक्सपीरियंसेस होने चाहिए और आपके जो डिस्कवरी की जा रही है वो होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें क्या है आपकी रेफरेंस बुक के अंदर अवेलेबल होनी चाहिए। उसके बाद नवीन संस्करण प्रतिवर्ष छपता रहना चाहिए, जिससे पाठकों को नवीनतम ज्ञान प्राप्त हो सके। रेफरेंस बुक क्या है, हर साल छपती रहनी चाहिए नए सेशन में। जैसे नया सेशन स्टार्ट हुआ, राइटर चेंज करके या सेकंड राइटर के अकॉर्डिंग या उसी राइटर के अकॉर्डिंग कुछ नई चीज़ें इंक्लूड करके या पुरानी चीज़ों में कुछ नया मॉडिफाई करके उसको उसकी एक्सप्लेनेशन और अच्छे तरीके से बना के नई बुक छपनी चाहिए, जिससे बच्चों को नए नए लर्निंग एक्सपीरियंसेस वहाँ पे सीखने को मिले। ठीक है, अब उसके बाद इसका लास्ट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, यूजेस ऑफ रेफरेंस बुक। अब इस्तेमाल क्या है, उपयोग क्या है संदर्भ पुस्तिका का, कि हम क्यों उपयोग करते हैं। तो उसमें पहला उपयोग आता है आपका, पाठकों को किसी विशेष पुस्तक, किसी विशेष शोध कार्य, किसी विशेष अध्ययन, सर्वेक्षण यानी कि जो आप सर्वे करते हो कि पूरी जानकारी देकर उसकी जिज्ञासा को शांत करना। मतलब पहली इम्पोर्टेंस यही है कि रेफरेंस बुक के अंदर different type of survey, different type of experiment, different type of discoveries एक जगह ऐसे मेंटेन करना जिससे बच्चे उसकी डीप नॉलेज गेन कर सके, या एक जगह से ही बच्चों को इतनी नॉलेज मिल जाए कि बच्चे को किसी और चीज़ पर ना जाना पड़े। ठीक है, तो इससे रिलेटेड इसका पहला यूज़ है ये कि बच्चे की जिज्ञासा यानी कि क्यूरियोसिटी जो है बच्चे की वो शांत करने में हेल्प हो सके।
सेकंड पॉइंट कि बच्चे की जो, जैसे छोटे बच्चे क्या होते हैं, काफ़ी चंचल होते हैं, काफ़ी क्यूरियोसिटी माइंड रहता है उनका, हर बार जानने के लिए इच्छुक रहते हैं कि ये चीज़ कैसे होगी, ये कैसे होगी, इसमें क्या कर सकते हैं मैम, उसमें न्यू क्या कर सकते हैं। तो इसीलिए रेफरेंस बुक ऐसी होनी चाहिए कि वहाँ पे एग्जाम्पल्स बहुत होने चाहिए, प्रैक्टिसेस के लिए बहुत सेट्स होने चाहिए, जिससे बच्चे अपनी क्यूरियोसिटी को शांत कर सके अपने लेवल के अकॉर्डिंग एक्सपीरियंस करके, ठीक है। उसके बाद आता है विद्यालयों, महाविद्यालयों, संस्थाओं के पुस्तकालयों में रखी संदर्भ पुस्तिका से छात्र, शिक्षक और पाठक लाभान्वित हो। मतलब सप्लीमेंट रेफरेंस बुक इसलिए भी बनाई जाती है कि जिससे आपके कॉलेजेस, स्कूल और जो आपके क्लब्स हैं, जहाँ पे भी आपको मतलब टीचिंग करनी है, लर्निंग करनी है, वहाँ की लाइब्रेरीज़ में आपको रेफरेंस बुक अवेलेबल हो सके, जिससे बच्चे अपने कंटेंट से रिलेटेड अगर बच्चों को कोई भी नॉलेज चाहिए तो बच्चे वो पूर्ण कर सके। आपने खुद भी, मैंने तो किया है, मैंने अपने खुद के टीचिंग ट्रेनिंग के टाइम पे और स्कूल टाइम पे क्या की करती थी, जो टीचर्स गाइड होती थी मैं उनका यूज़ करती थी, बुक्स लेती थी या बुक्स का इतना मतलब एक बुक खरीद ली दूसरी नहीं खरीदती थी मैं, तो मैं क्या करती थी टीचर्स गाइड का यूज़ करती थी कि मैम से चार दिन के लिए टीचर्स गाइड बुक ले गई, उसमें से पढ़ लिया, उससे नोट्स प्रिपेयर कर लिए। और कॉलेजेस में क्या करते थे, कॉलेजेस में लाइब्रेरी का यूज़ करते थे कि एक ही टॉपिक पे आपको दस तरह की, की बुक मिलती थी, तो उनको उठा के अपने एक प्रिपेयर रेफरेंस बुक अपनी रेडी कर लेते थे, नोट्स प्रिपेयर कर लेते थे, ठीक है। तो इसीलिए रेफरेंस बुक का वहाँ पे भी यूज़ किया जाता है कि बच्चों को शोध और ऐसी चीज़ों में उनका इंटरेस्ट डेवलप कर सके और बच्चों की एक डीप नॉलेज करने के लिए आप एक प्रिपेयर कंटेंट रेडी कर सकें, ठीक है। आपका ये वाला पॉइंट भी छोटा सा था, ज़्यादा बड़ा नहीं था, ये वाला यहाँ पे फिनिश होता है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट पॉइंट पे बात करेंगे जो भी रह गया है। तो ये वाली वीडियो यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। और इम्पॉर्टेंट, अगर K V S P G T related आपको कंप्यूटर साइंस का सिलेबस चाहिए, कंटेंट चाहिए, स्टडी मटेरियल, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so.